कुछ ऐसे मुद्दे लगातार उठा रहे हैं जिसको लेकर उत्तराखंड का आम जनमानस काफ़ी संवेदनशील है। एक मूल निवास का मुद्दा है, एक स्थायी निवास का मुद्दा है। इन दोनों मुद्दों पर आपकी क्या राय है, पहले तो मैं जानना चाहता हूँ।
पर्वतीय परिस्थितियों को देख करके ही तो राज्य का निर्माण हुआ था ना। अब ये भूगोल तो उत्तर प्रदेश के टाइम पे भी यही था, गंगा यमुना तो यहीं तो थी, बद्रीनाथ जी केदारनाथ जी यहीं थे। हमको लगा कि भाई लखनऊ से हमारे पर हमारे यहाँ का विकास नहीं हो सकता, हम शांति प्रिय लोग हैं, हम लोग ग्रास रूट के लोग हैं, हम लोग ईमानदार हैं, ईश्वर को मानने वाले लोग हैं, सीधे सच्चे लोग हैं। ऐसी जब परिस्थितियां आंकी गई, ये आभास जब जनमानस को हुआ तो सबको लगा यार राज्य अलग होना चाहिए, हम अपने अपने कर्ता धर्ता स्वयं ही होंगे, हमारे बारे में लखनऊ में बैठ करके दिल्ली बैठ करके नहीं सोचा जा सकता। ऐसी परिस्थितियां जब निर्मित हुई तो राज्य अलग हो गया। तो राज्य अलग 70 विधायक और ये एक मुख्यमंत्री के लिए थोड़ी हुआ,
एक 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 वो नॉमिनेटेड विधायक भी होता है, एंग्लो इंडियन, मतलब एक तो उनके लिए
नॉमिनेटेड विधायक विधायक को कोई हो, हमें तो जी राज्य इसलिए बना है कि हमारी पर्वतीय परिस्थितियों की मूल धारणा अक्षुण्ण रहे, हमारा जल जंगल जमीन बोली हमारी सांस्कृतिक अस्मिता अक्षुण्ण रहे, इसको लेकर के बनाया था। तो आ, ये मूल निवास की जहाँ तक बात है, इसके लिए तो बहुत कठोर और बहुत शानदार ढंग से भूकानून के लिए कानून भूकानून के लिए शानदार और कठोर कानून आना चाहिए और मूल निवास सचमुच दो सौ दो हज़ार पचास लागू होना चाहिए, सॉरी 1950 लागू होना चाहिए, क्योंकि 1950 लोग पहाड़ों में रह रहे हैं, जिनकी वजह से हमारे पहाड़ के जो आदमी हैं जो हिमालय में रह रहे हैं, हिमालय की गोद में, वो अवैतनिक प्रहरी हैं हिमालय के।
1950। हम्म।
पहाड़ खाली हो रहा है। आज जोशी मठ में चाइना की घुसपैठ की जानकारी देने वाला नहीं मिलेगा कोई आपको चरवा। हम हमने सुना है कि वो लोग पहले आकर के बताते हैं
आपने ये टर्म बड़ा अच्छा इस्तेमाल किया, अवैतनिक प्रहरी।
प्रहरी। हाँ बिल्कुल वो,
अब ये एक आंदोलन उत्तराखंड में हुआ अभी दिसंबर 2023 में, एक स्वतः स्फूर्त आंदोलन था। Dehradun के परेड मैदान से इस आंदोलन की शुरुआत हुई। उसके बाद हल्द्वानी में भी रैली हुई, श्रीनगर और Garhwal के कई दूसरे हिस्सों में भी रैली हुई। जाने माने हमारे प्रदेश के सिंगर हैं, लोक गायक हैं, आदरणीय नरेंद्र सिंह नेगी जी, उन्होंने उसकी कॉल की। <clears throat> आप कहाँ थे उस आंदोलन में? आपका जिक्र नहीं आया। आप उस दौरान
जी मैं उस समय भट्ट जी, हमारा कार्यक्रम कोई लगभग छः महीने पहले, छः सात महीने पहले एक Preetam Bhartwan musical tour in Europe करके एक कार्यक्रम डिसाइड था और मैं उस दौरान नॉर्वे, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी आदि देशों की यात्रा में था। इस वजह से मेरे से संपर्क नहीं हो पाया होगा और जैसे मैं देश में आया फिर मैंने अपने जो जो मुझे पत्रकार भी मिले वहाँ पर भी मैंने मूल निवास की और भू कानून की ठोस पैरवी करने के लिए अपने वक्तव्य दिए हैं। और जैसे मैंने कहा कि मूल निवास और का लागू होना नितांत आवश्यक है और भू कानून भी ठोस बनना चाहिए।
भू कानून में क्या बनना चाहिए ऐसा? भू कानून में तो जितने भी संशोधन हुए उसके कोई ना कोई आदमियों ने छेद ढूंढ लिए। क्या होना चाहिए अगर आपकी माने? मूल निवास तो चलो स्पष्ट है कि 1950 लागू होना चाहिए, भू कानून में क्या ऐसा होना चाहिए या कोई चीज़ आपके दिमाग में हो कि ऐसा होना चाहिए और ऐसा सुझाव आप देंगे <clears throat> या अपने गीत संगीत के माध्यम से आप अवेयरनेस क्रिएट करेंगे, तो ऐसी कोई चीज़ आपके दिमाग में है?
ऐसा तो देखो जी, इसके लिए इस, इसके एक्सपर्ट बैठाने पड़ेंगे और ऐसा बनना चाहिए जो पहाड़ी के पक्ष में हो, पहाड़ के आदमी की ज़मीनें बची रहे, पहाड़ के में जो ज़मीनों का तेज़ी से खरीद फरोख्त करते हैं लोग उस पर रोक लगे और पहाड़ के किसी गरीब आदमी की ज़मीन को आ, कोई ऐसे यूं ही नहीं खरीद पाए, उसके लिए बड़ा ठोस कानून बनना चाहिए कि भाई इसके लिए एक बहुत विधि विशेषज्ञ, बहुत जानकार व्यक्तियों का एक पैनल बने और जो धारचूला मुनस्यारी, उत्तरकाशी आराकोट, बंगाण, जोशीमठ पहाड़ के जो लोग हैं उनके फेवर में ये निर्णय जाए, ऐसा ठोस कानून बनना चाहिए।
एक इसके लिए कई लोग तर्क का भी इस्तेमाल करते हैं, उसे कुतर्क भी कह सकते हैं। कई लोग ये कहते हैं कि हमने कोई ज़मीन खरीदी दिल्ली से आके, गाज़ियाबाद से आके, गुड़गांव से आके, बम्बई से आके, बोला हमने तो ज़मीन खरीदी है, लेकिन जिसने ज़मीन बेची है ये तो उसको सोचना चाहिए कि अपनी ज़मीन क्यों बेच रहा है। तो कानून बने हुए एक अलग बात है, लेकिन हमारा ही आदमी क्यों अपनी ज़मीन बेच रहा है, ये भी तो एक बड़ा प्रश्न है। इसको लेकर आपने कभी कोई अवेयरनेस कि अपनी ज़मीनें ना बेचो, इस तरीके की कोई कैंपेन चलाया या भविष्य में चलाएंगे या क्या आप कहेंगे इस पर?
जी बिल्कुल हम चलाएंगे। ये ये भी एक यहाँ इसको ये भी एक बात है कि अपनी ज़मीनें नहीं बेचनी चाहिए कायदे से।
तो जो कोई आदमी अपनी ज़मीन बेच रहा है, दूसरे वाले ने खरीद ली, तो आप कह रहे हो कि ये ज़मीनें खरीदने पर रोक लगनी चाहिए, बेचने वाला बेचने को तैयार बैठा है, तो उसके संदर्भ में कई लोग तर्क कुतर्क करते हैं। आपका टेक मैं जानना चाहता हूँ थोड़ा सा।
नहीं आ, उनको जो बेचना चाह रहे हैं अपनी ज़मीन को, देखो जी अपनी वस्तु है, कोई बेचना चाह रहा है तो उसमें तो कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन ये किया जा सकता है कि न बेचें, या ऐसा अवेयरनेस तो आए कम से कम। और फिर उनकी ज़मीनें अगर वो नहीं बेच रहे हैं उनके लिए, वो देखो आदमी ज़मीन क्यों बेचता है, उसको लगेगा कि भाई चलो यहाँ पर रोज़गार नहीं है, हम यहाँ पहाड़ों में बेच देंगे, कहीं और जाएंगे। इस इस धारणा से बाहर निकालना होगा आदमी को। पहाड़ों में उद्योग देने पड़ेंगे, पहाड़ों को काम देने पड़ेंगे, और ज़मीनों पे तो रोक लगनी चाहिए बे, बेचने पे, क्योंकि जो ज़मीनों के ख़रीदार होते हैं ये ये न कि इन प्रकार नहीं ज़मीन ले ही लेते हैं लोगों से कैसे जैसे करके, बगल के ले ली तो बगल वाले को भी बेचना पड़ेगा। तो उस तरह की जो स्थितियाँ निर्मित हो जाती हैं, ऐसी परिस्थिति में ज़मीनों के लिए बहुत ठोस कानून होना चाहिए कि पहाड़ों की ज़मीनें न बिकें तो ज़्यादा बढ़िया है।
कोई और बात आपके दिमाग में उत्तराखंड का सामाजिक और कोई ताना बाना जो इन दो तीन चीज़ों के इर्द गिर्द घूमता हो, मतलब ये दोनों तीनों चीज़ों को लेकर तो आंदोलन हो रहा है, और कौन सी चीज़ ऐसी आपको लगती है कि यहाँ पर ये चीज़ रुकनी चाहिए और ये चीज़ यहाँ पर होनी चाहिए, चाहे वो संस्कृति की बात हो, चाहे वो सामाजिक कोई बात हो?
मैं तो ये सुझाव दूंगा जी कि आप पहाड़ों को विकसित कीजिए। आप रिजॉर्ट्स या पहाड़ों के जिनके पास अच्छी ज़मीनें हैं, आपकी एक होम स्टे योजना है, मैं बड़ी अच्छी तारीफ़ करूंगा उसकी। मैंने खिरसू में देखा, वहाँ घर का खाना, वहाँ की मातृशक्ति खाना बना रही है चूल्हे पर, वहाँ उनके लोगों को काम मिल रखा है। मैंने सुना पौड़ी में जो कलेक्टर थे उन लोगों ने वो शुरू करा था, वहाँ पौड़ी में आता है खिरसू। ऐसे प्रयास और जगह भी होने चाहिए। आप कौसानी को विकसित करो, आप चोपता के आसपास गांवों को विकसित करो।
आप आप राज्य सरकार की होम स्टे योजना को प्रमोट कर रहे हैं।
आप हाँ, ये भी कैसे, मुझे अच्छी लगी वो, मुझे इसलिए अच्छी लगी कि मैं जब वहाँ पर गया, मैंने वीडियो भी अपने पेज में शेयर करा वो, तो मैं वहाँ गया तो मुझे नहीं पता था कि ऐसा होगा।
अच्छी लगी।
वहाँ पर पूरा पहाड़ी हिसाब से बनाया हुआ है, और रात को जब हम भोजन करने के लिए गए तो गांव की माताएं वहाँ पर भोजन बना रही थी। तो मैंने उनको पूछा कि आप ये आप बनाती हैं खाना? कहते हैं हाँ, ये हम हमको दे रखा है सरकार ने।